बहुजन क्रांती मोर्चा की रैली वर्ल्ड इंडिजिनिस पीपल्स डे पर बलरामपूर, सुरजपूर, जशपूर, रायगड से चलकर आज रायपूर पहुची जहां इसका समापन हुआ आज बहुजन क्रांती मोर्चा की बैठक में कई मुद्दों पर विचार किया गया जिनमें EVM को हटाकर बैलेट पेपर पर चुनाओ कराय जाने पर भी चर्चा की गई मोर्चा ने हाली के दिनों में सम्विधान जलाने की घटना का भी विरोध किया इस आयोजन में परिवर्तन यात्रा के राश्ट्रिय संयोजक वामन में श्राम भी शामिल हुए 36 गड़ राज के World Indigenous Peoples Day के दिवस पर सुदुर 36 गड़ के बलरामपूर जिले से चल कर बलरामपूर, सूरजपूर, जिला, अंबिकापूर, जस्पूर, रायगड और रायपूर में आज इसका समापन का कारिकरम हो रहा है इस देश में बीभिन जो विसमतावादी परिस्थितिया निर्वित हुई है हद तो यह हो गया कि भारत के सम्विधान को सारजनिक रुप से जलाने का कुछ सिप प्रयास किया जा रहा है लॉइन ओर तार तार हो रहे हैं, महिलाओं के उपर रत्याचार हो रहा है निर्वाचान आयोग से मांग की जारी लगातार की एबियम को हटा कर बेलेट पेपर से चुनाव कराया जाए इन बातों को लेकर यह परिवर्तन यातरा 36 गड़ में चल रहा है परिवर्तन यातरा के राश्टी से युजग मांगी वावन मिस्राम साहब का नेतरित में चल रहा है और आज इसका यहां पे समापन है और समाज को संदेज देना चाहते हैं कि इस देश में संविधान है, संविधान कानून का सुरोत है कानून के अधार पे पूरा राज और समाज चले